आप देख रहे हैं 24 की रेस बताएंगे सुकेश आज बात करेंगे इंडिया खेमे की इंडिया खेमा सीट बटवारे को लेकर जद्दो जहत करता हुआ नजर आ रहा है तमाम और भी चीज़े हैं जिसको लेकर तमाम पार्टियां आपस में समीकरण बैठाने की कोशिश कर रह है क्योंकि चुनाओं में अब ज्यादा वक्न बचा नहीं है अब 0.5,2 महीने रही exact बचा हुआ है जब तयारियों को पूरा फ्रेम दे दिया जाए और क्या वो फ्रेम दिया गया अभी तक नहीं दिया गया इसको लेकर बात करेंगी। सुकेश जी, इंडिया का प्लाइन क्या है, इस से पहले सीट शेरिंग का फॉर्मूला तै होना था, जो कि अभी तक फुल एंड फाइनल नहीं हो पाया, तो तैयारियां इस लिहाज से कहा तक देखी जाए, कहा तक पहुंची है। देखिए वांसु, जो आखरी बैठक थी, वर्च्वल बैठक, जो कुछ दिन पहले ही हुई है, उसमें सोनिया गांधी ने ये कंक्लूट किया, कि हम उम्मीद करें कि जो पारलिमेंट का सेशन है, उसके पहले हम सीट सेरिंग के साथ तैयार हो जाएं। तो ये डेडलाइन वहां तक बढ़ी है, तीस तारीक से सेशन है, तो उसके पहले इसको आखरी रूप दे दिया जाए, उसकी कोशिश हो रही है। कुछ एक्सलरेशन दिख रहा है, कुछ जल्दबाजी दिख रही है, जब हम आप बात कर रहे हैं तो आज समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस की बैठक होनी है, ये बैठक पिसली बाद टल गई थी, जिन परिस्थितियों में टली थी, उसके बहुत चर्चा हुई, कि दरसल कॉंग्रेस जो है वो बसपा के साथ टॉक्स में है, और इसलिए जान बूज कर ये बैठक टाल दी गई, कहा ये गया कि हमारे अध्यक्ष नहीं है, प्रुभारी नहीं है, दिल्ली में नहीं आ सके, कहीं बाहर थे, तो उस दिन समाजवादी पार्टी को लोटना प पीच, क्योंकि सपा को लगा कि हमें फौर ग्रांटेड लिया जा रहा है, अब जब की पंदरा तारीक को, अब से दो दिन पहले, बसपा ने ये क्लेर कर दिया, कि हम इंडिया के साथ नहीं जा रहे हैं, इंडिया ब्लॉक के साथ नहीं जाएंगे, तो अब ये क्लारिटी ह यूपी में, मैं एक एकर के बाकी राजियों पर भी आऊंगा, कि समाजवादी पाटी, RLD और कॉंग्रेस का गठबंधन उत्तर प्रदेश में होगा, ये कितना मारक होगा, कितना प्रेलिट कर पाएगा, जब सपा बसपा RLD का गठबंधन था, तब भी बहुत जादा आच तो खास ध्यान है, उत्तर प्रदेश में प्रहुराम की प्रान प्रतिष्णा हो रही है, तो उसको लेकर एक मोमेंटम बन चुका है, वो पुरे देश में बनाने की कोशिश हो रही है, लेकिन उत्तर प्रदेश में तो खास तोर पे है, लोगी, मोदी और राम, यो चीज़ है कि कितना इमिकेबली आप सेक्ल कर लेते हैं उत्तर प्रदेश में सीटों की संख्या को कयास ये लगा जा रहे हैं कि कोई साथ मांग रहा है समाजवादी पार्टी पैसक मांग रही है कॉंग्रेस भी नौ में 21 सीटे जीती थी तो उस लिहाज से वो 25 सीटे मांग रही है क्योंकि उसको मालूम है कि कोई बड़ा प्लेयर उनके अलावा नहीं है सिर्फ तीन लोग है RLD सपा और कॉंग्रेस बसपा होती तो शायद वो कम सीटों पे दावा ठोकती जो मेरी जानकारी है आज जो बैठक होगी उसमें ठेट बेर इस पे चर्चा होगी समाजवादी पार्टी की तरफ से भी कि सीटे आपको जो लड़नी है वो सिर्फ सीटे ना बताईए सीटों का गनित बताईए और सीटों पे किसको लडाने वाले हैं जो आप इंपोर्टेट कोई समाजवादी पार्टी से ही आ गया है आप उसको लडाने वाले हैं सपा यसा समझती है जैसे कलाल जी वर्मा है वो कॉंग्रेस में आ गये हैं कॉंग्रेस उनके लिए सीट चाहती है सपा से वो अपनी पारी खेल चुके हैं वो बहुत सक्सिस्फुल नहीं थे सपा उनको नहीं चाहती ऐसी बहुत सारी सीटे हैं जिस पे सपा का रिजर्वेशन हो सकता है कि कॉंग्रेस पार्टी बिना तैयारी की बात कर रही है वो त अस्तिफाइड डिमांड है उनका तो हम कंसीड करने को तैयार है लेकिन इतना जरूर है कि सपा, RLD और कॉंग्रेस ये गटबंदन में होंगे कौन कितनी सीटे लड़ेगा इस पे ये चर्चा जो आज हो रही है वो आखरी दोर की नहीं है एक आद दो सीटिंग और होगी और वो फाइनल हो जाएगा अचा डूसरे रज्जों पे आएं उससे पहले ये कहीं लेट तो नहीं हो रहा है ये जो वक्त है ये कितना इंपोर्टेंट है इस टाइम पे क्योंकि अपतीस थारीक के आपने काड़ डेडलाइन दे दी गई है तो क्या अगर उसके बाद भी नहीं हुआ तो समझते हैं और बढ़ेंगे और इस वक्त आज की डेट में क्या लेट नहीं हो गया है मेरे हिसाब से तो मुझे तो लगता है कि अब तक चीज़े फाइनल हो जानी चाहिए थी क्योंकि आपको प्रचार भी करना है उससाब से बाकी चीज़े भी मैनेज करनी है वो इंपोज करती है बाकी दलों पर उत्तर प्रदेश मुझे उसका गटबंदन है वो छोटे दलों से है वहाँ भी हिकप्स है लेकिन उस बड़ी संख्या में वो डिमांड नहीं कर सकते बीजे पी से कई बार वो एक दूसरे को कॉंप्लिमेंट करते हैं सर्टिन सीट प नहीं है क्योंकि वो लेसर पार्टनर के तौर पे समाजवादी पार्टी वहां बड़ी भाई बड़े भाई की भूमिका में है और यह डेडलाइन खुद को दिया गया है आज ही लालुक्तसाद यादव से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि इतनी आसानी से होता है सीट शेरींग हो रहा है बात चल रही है होगा दो दिन पहले इतिश कुमार से पूछा गया तो उन्होंने का कि सब ठीक हो जाएगा सब रास्ते पे हैं तो यह ट्रिकी बिजनेस ह क्योंकि उनके पास उनके साथ जो उनके पार्टनर्स हैं कांग्रेस के इंडिया ब्लॉक के आप उनको अगर देखें अड़ रिस्क और रिपीटिंग अड़ गॉस्ट और रिपीटिंग मैं कहता हूँ कल भी कहा था कि उनके साथ अखलेश यादव है उनके साथ नितीश में बहुत जादा कुछ स्टेक पे लगा है तो वो बहुत कंसीड करने को तयार नहीं हो इसलिए इंडिया ब्लॉक में सीटों के गटबंधन का जो मामला है वो इतना आसान नहीं है कि आजा बैठे एक सिटिंग में आपने ओक्टे कर दिया लेकिन मैं इस बात को फिर से कह कि उत्तर प्रदेश में भी गटबंधन होगा एक दो सिटिंग और होगी वो कितना मारक होगा वो डिवेटेबल हो सकता है बिहार चलिए बिहार में भी गटबंधन होगा उसमें मूल दो पार्टियां है जेडियू और आर जेडी लेफ्ट और कॉंग्रेस वहाँ इतनी dominant force नहीं है कि वो terms dictate कर सकें तो वहाँ भी गटबंधन हो जाएगा ऐसा नहीं है कि वहाँ भी चर्चा नहीं हुई है चर्चा हुई है कई दोर की चर्चा हुई है लेकिन कॉंग्रेस को भी left को भी कुछ सीटों को लेकर उनकी अफेक्षा है कि ये सीटे हमें मिलनी चाहिए गठबंदन में ये काम आसान नहीं है कि आप बड़े आराम से जीती हुई सीटे भी दे दो 17 में से 16 जेडियू ने जीती हुई है बहुत सारी सीटे ऐसी है अगर विदान सभा के हिसाब से देखे तो आरजेडी का क्लेम बनता है वहाँ से जेडीयू को हटना पड़ेगा वहाँ आरजेडीयू को आना पड़ेगा कुछ सीटों पे जो पारंपरीक तोर पे कॉंग्रेस को लगता है कि ये सीटे किसंगर्यू उसकी जीती हुई सीट है कट्यार से वो लड़ते रहे हैं बाका भी सीट वो चाहते हैं तो ऐसी बहुत सारी सीटों की चर्चा करने लगा तो देर हो जाएगी लेकिन बिहार में भी बहुत आसान नहीं है कॉंग्रेस पार्टी के लिए कि कुछ अपना पाए अपना अपना हिस्सा लेके वो आराम से निकल ले ऐसा नहीं है लेकिन मैं फिर से कह दू बिहार में भी ये गटबंधन करी परिते है दिल्ली आईए बंगाल जाने के से पहले दिल्ली चला आता हूँ दिल्ली में गटबंधन ते है उसमें आमादमी पार्टी और कॉंग्रेस के बीच बात हो चुकी है वो चार तीन का फॉर्मूला होगा आमादमी पार्टी लड़ेगी तीन कॉंग्रेस लड़ेगी सीट्स तैह हो रही है कि कौन सी सीट्स कॉंग्रेस को दी जाए कि दोनों का वोट जो है वो बीजेपी को अंसेटल कर सके बीजेपी ने अपने हिसाब से वहाँ तैयारी शुरू कर दी है कुछ बड़े नाम हो सकते हैं कि बाहर से आ जाए लड़ने के लिए क्योंकि मालुम है बीजेपी को कि दोनों का वोट बैंक अगर एक होता है तो दिल्ली में दिक्कत हो सकती है तो दिल्ली में आम आदमी पार्टी और कॉंगरेस आगठबंदन होगा ये भी तैय है तो मैंने तीन राजे बता दिये कि यहाँ गठबंदन होगा seats 19 हो जाए 20 हो जाए किसी दल के लिए लेकिन इन तीनो states की बात मैंने कर ली आपसे पंजाब चलिए मैं बता जेता हूँ पंजाब में गटबंदन नहीं होगा पंजाब में Congress और आम आदमी पार्टी अलग-अलग लडएंगी वो गटबंदन में होँगी लेकिन अलग-लग लडएंगी तेरहो सीचों पे लडएंगी आम आदमी पार्टी भी, Congress भी क्योंकि वा ये चर्चा हो सकती है ये चर्चा हो सकती है कि ये किस तरी के गटबंदन है कि एक स्टेट में होगा एक स्टेट में नहीं होगा ये टैक्टफल गटबंदर में कि पंजाब में बीजेपी को अकाली दल को विपक्ष की भूमिका में आने न दिया जाए अभी वहाँ विपक्ष की भूमिका में कॉंग्रेस अपने आपको देख रही है वो 13 में से 8 सीटे जीच चुकी है जीच चुकी थी एक सीच चाथ लूज कर गई वो अपना तो साथ सीचे है उनकी अभी एक सीच है आम आदमी पार्टी के पास लोग सभा में पंजाब से लेकिन विधान सभा में वो बहुत मैसिव तरीके से जीचे थे तो वो बीजेपी या आकाली को अपोज इंग्रेस में कि वहाँ हम फ्रेंडली फाइट में होगे वहाँ हम दूसरे दलों को मौकाद न दे यह बहतर है तो वहाँ गटबंदन को लेके कोई लोचा नहीं है लेकिन वह अधिक वह अधिक पूरी माइट के साथ लडएगी और आम आदमी पार्टी अपनी पूरी माइ में होगा यह उनकी सोच है आप और जाहिर तोर पे जो उनका विपक्ष होगा वो यह बात कहेगा कि अच्छा गटबंदन है आप दिल्ली में साथ लड़ते हो पंजाब में अलग लड़ते हो बले ही दिल्ली में ना लड़े या साथ सीटे है तेरा सीटों के लिए तो स्पेस ना दिया जाए जैसे की लेफ्ट में 20 केरला में 20 सीटे हैं कॉंग्रेस ने वहां अच्छा प्रदर्शिन किया था वहाँ बीजेपी हाश यह पे है वहाँ भी गटबंदन नहीं होगा मेरी जानकारी में तो हाँ कॉंग्रेस और लेफ्ट अपनी अपनी पूरी ताक सकती है बहुत दिन से साउथ में खास्तोर पे केरला में बीजेपी इन रोड बनाने की कोशिश में है फिराक में है तो वहाँ वह पंजाब की तरह ही बीजेपी को स्पेस नहीं देना चाहते या गडबंदन का एक ऐसा स्वरूप भी रहने वाला है जिसमें एक ही पार्टी सारी सीटों पर चुनआव लडएगी लेकिन दूसरा सपोर्ट में भले दूसरे राज्यों में ख़ढ़ा है लेकिन उस राज्य में सपोर्ट नहीं करेगा वो अपनी राजनीती अपनी वहाँ तो क्योंकि कॉंग्रेस और लिफ्ट की ही फाइट हो नहीं है केरला में तो व कमाल की कमाल गटबंदन है आप कहीं साथ हो कहीं खिलाफ हो लेकिन अगर उस लॉजिक पे जाएंगे तो जेडियू हाल तक बीजेपी के साथ थी बिहार में लेकिन अरुनाचल में वो खिलाफ लड़ती थी एलजेपी मनिपुर में खिलाफ लड़ती थी कई ऐसी पार्टिया हैं जो उस गटबंधन में हैं जो सेंट्रल लेवल पे तो नरेंदर मोदी के साथ हैं लेकिन स्टेट के लेवल पे वो भी येपी से लड़ती हैं लेकिन स्टेट और जो चुनाओ होते हैं आम चुनाओ होते उसमें फर्क होता है लेकिन अगर एक ही चुनाओं में इसी तरह का पैटर्न देखने को मिले तब क्या करिएगा नहीं ये हो इससे भी इससे भी भयानक पैटर्न देखने को मिल सकता है आपको बंगाल आईए बंगाल में कॉंगरेस के साथ T.M.C. अगर बंदन हो जाएगा लेकिन लेफ्ट के साथ नहीं होगा लेकिन तीनों एक ही इंडिया ब्लॉक के हिस्सा होंगे क्योंकि वो कंसीड करने को तयार नहीं है ममता बैनरे जी कि लेफ्ट के साथ हम नहीं जाएंगे लेफ्ट इंडिया ब्लॉक का बाट है वो बिहार में इंडिया का उमिदवार होगा लेकिन बंगाल में वो इंडिया का उमिदवार नहीं होगा अगर वो लड़ेंगे तो वो अकेले होंगे टासिट अंडरस्टांडिंग कॉंगरेस और लेफ्ट के भी छो सकती है लेकिन टी-एमसी वहाँ उनके खिलाफ लड़ेगी तो यह डाइकॉटमी होगी यह कॉंटरिक्शन्स आपको नजार आएंगे जो की बहुत बड़े लेवल पर प्रचारित किये जाएंगे लेकिन ग्राउंड पे स्थिति ऐसी है कि चाहे वो कॉंगरेस हो, चाहे वो टी-एमसी हो चाहे वो लेफ्ट हो, चाहे वो आउम आदमी पार्टी हो वो सब अपनी स्पैस लेखेंगे कि हम कहां अपने इन रोड्स बना सकते हैं मेंटेन रख सकते हैं अपनी जो ताकत है वोट की उसको कमने न दे क्योंकि यह आखरी चुनाओ नहीं है उसके बाद भी उनको चुनाओ लड़ना है तो मोटे तोर पे जिन राजियों में देखी करीब करीब 200 सीते ऐसी हैं जहां मैं बार बा और कॉंगरेस की डिरेक्ट फाइटों मिल्कुल जो कमिटी है एलायंस पे उन्होंने करीब 255 सीटे फाइनल की है जहां कॉंगरेस अखेले लड़ेगी यह सीटे करीब 400 के आसपास थी 2019 में उन्होंने उसको घटाके 255 किया कि सारी एनर्जी हम 255 पे फोकस करेंगे वहां हम कितनी जीच सकते हैं बाकी सीटों पे हम अलायंस करेंगे कुछ जगर वो फ्रेंडली फाइट में होंगे कुछ जगर वो अलायंस करेंगे मैं फिर से बता दू कि उत्तर प्रदेश में कोई ऐसी फ्रेंडली फाइट नहीं है बिहार में कोई ऐसी फ्रेंडली फाइट नहीं है TMC के साथ बंगाल में गटबंदन है लेकिन लेफ्ट के साथ नहीं है आम आदमी पार्टी के साथ दिल्ली में है पंजाब में नहीं है तो ऐसे बहुत सारे गटबंदन होंगे जैसे BMK के साथ कॉंग्रेस का गटबंदन है कॉंग्रेस वहाँ DMK के बल पे वहाँ उनका organization पहले की तरह मजबूत नहीं है लेकिन DMK वहाँ काफी मजबूत है तो वो DMK एक साथ मिल कर चुना उलेगी तो ये सीटे तै होना बहुत मुश्किल नहीं है उसमें थोड़ी देर लग सकती है लेकिन इन राज्यों में सीटे तै हो जाएंगी अब सवाल ये आएगा कि सीटे तो तै हो गई है आपने कोई नीती बनाई है कोई alternate vision रखा है क्या देश के सामने तो वो आज सामने ये आया कि कॉंग्रेस ने manifesto committee के chairman उनके चितंबरम है आज उनकी PC थी तो कॉंग्रेस ने वो open किया है website की आप सुझाओ दे तो वो देखना होगा कि यवाओं के लिए महिलाओं के लिए किसानों के लिए गरीबों के लिए जो एक बड़ा वर्ग नरेंद्रमोदी का समर्थक है उसके लिए उस manifesto committee में क्या होता है manifesto committee क्या बनाती है और ये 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 कॉंग्रेस की manifesto committee जब वो बाकी लोगों के साथ बैठेंगे बाकी दलों के साथ बैठेंगे तो नितीश कुमार चाहेंगे कि बिहार का मॉडल हो अब बिहार का मॉडल क्या है जिस पे बहुत चर्चा हो रही है और नितीश कुमार तेजस्वी आदव ये चाहते हैं कि बिहार का मौडल आगे बढ़ाया जाए महारोजगार की चर्चा है आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि ये कुछ दिया जाएगा बिहार को बिहार सरकार की तरफ से, जेडियू की तरफ से कि पिछले सतर दिनों में हमने दो लाट से जादा सिर्फ एक विभाग में नौकरिया दी है वो साथ बताएं कि एक मिरट में इतनी नौकरी एक दिन में इतनी नौकरिया हो सकता है सेकंडों में गिनाए हो सकता है सेकंडू में किनाए वो इसलिए है क्योंकि politics जो है वो perception का game है अगर आप सरकारी नौकरिया देते हो और इसको कोई किसी को गुरेज नहीं हो सकता कि नौकरी एक बहुत बड़ा issue है और अगर सरकारी नौकरिया इतने बड़े level पे अगर दी गई है तो क्या वो center के level के चिंद्री स्थर पे जब आप चुनाओ लड़ने जाते हैं तो उसको आप मुद्दे में शामिल करेंगे की नहीं करेंगे उसको आप शोपीस करेंगे की नहीं करेंगे तो कोशिश ये होगी कि ये बताया जाए पुरे देश के स्थर पे कि एक सिफ बिहार में महाकटबं कि सरकार है इंडिया की सरकार है और इंडिया की सरकार ने इतनी नौकरिया दी है इतनी नौकरिया अब तक प्रपोज्ट है इतने रोजगार हमने दिये हैं तो आप राम की बात करते हो हम रोजगार की बात करते हैं तो तो ये narrative बनाने की कोशिश होगी, ये क्या, जो manifesto committee है, जो Congress की, और finally जो India adopt करता है, उसमें कोई जगा पाएगा क्या, पाएगा क्या, तो ये अभी देखना बाकी है, चोकि ये, अभी इसके शुरुवात हुई है, मैं कह रहा हूँ कि, सीटो के level पे, तो बाचीर पिसले कुछ दिनों से शुरू है, जब हम आप बात कर रहे हैं, तो आज भी एक बैटक हो रही है, लेकिन manifesto के level पे, नीती के स्तर पे, नेता के स्तर पे तो दिक्कत है, कि नेता कोई आगे होगा क्या, अभी तक doubt है कि कोई एक नेता आगे होगा, क्योंकि वहाँ बहुत मारा मारी है, व जो लाकलस्चर दिख रहा था, वो शेप में आने को आतुर दिख रहा है, एक तरफ आपने नयायातरा शुरू की है, तो अपने काडर को खड़ा करने की कोशिश, कोशिश ये भी है, कि तमाम जो अभी तो वो ऐसे स्टेट से गुजर रहे हैं, जहां उनके बहुत बड़े पाटनर्स नहीं, जब वो बंगाल में आएंगे, जब वो बिहार में आएंगे, जब उत्तर प्रदेश में आएंगे, यातरा आएगी, तो उस समय को वो एका दिखेगी क्या, और वो समय होगा, जब चुनाओ शाबाद पे होगा, अनांस्मेंट होने वाली होगी, या हो च तो वहाँ पर विकास का नारा इतना बुलंद हुआ और इस तरह से करेप्शन और तमाम चीज़े निकल कर आई तो उसने डाउन किया विकास को इतना आप किया गया कि प्रधान मंतरी नायन्द मोदी आज भी सत्ता में वहीं गुडगान करते हुए उन्हीं बातों का सत्ता मे काबिज है और फिर से आने की तैयार ही कर रहा है दो-चार चीज़े और एड करके तो वह एक मैजिकल जो एक शब्द होगा जो एक पॉइंट होगा वह सबसे ट्रिकी रहेगा या फिर यह जो सीट शेरिंग में अगर सब कुछ सही से हो जाता है तो यह रहेगा तो दोनों अच्छा चैलेंज दे सकता है नारेंद बूदी को या उनकी पार्टी को दूसरा एक ऐसा व्यक्ति आपके सामने है जिसके खिलाफ कोई अव्यस एंटी इंकंबिंसी नहीं दिखती है वो आपको क्रियेट करनी पड़ेगी वो एक नारेटिव के जरीए आपको उनको डॉक में डालना पड़ेगा और एक अल्टरनेट नारेटिव आपको बताना पड़ेगा कि हम रोजगार की बात करते हैं हम महंगाई की बात करते हैं हम किसानों की बात करते हैं हम युवाओं की बात करते हैं इसके लिए बाते करना अलग बात है लेकिन अपने मेनिफेस्टों मे अपने अपने नारेटिव में उनको केंद्रिये रोल देना और उसके लिए क्या करने की योजना है ये खाका बनाकर अपने सामने रखना देश के सामने रखना जैसे वो निया योजना के साथ आये थे 2019 में लोगों ने नरेंद्र मोदी को चुना वो 72,000 देने को तयार थे वो 6,000 उन्होंने 6,000 दिया लोगों ने 6,000 पर जादा वरोसा किया तो वो एक वायबल ट्रस्ट वर्दी नारेटिम कि जिस पे लोगों का ट्रस्ट हो ऐसे इशूज को लाका अगर वो सामने रखते हैं और पिछली बार कॉंगर्स अकेले थी इस बा अपने अपने स्टेट में कुछ न कुछ किया है तो वो रीजनल अश्पिरेशन भी आएंगे क्या जातिगद जन्गर्णा प्ले में आएगा क्या नौकरिया प्ले में आएंगी क्या और यह सब उनके पार्टनर्स ने कॉंग्रेस के पार्टनर्स ने यह करके दिखाया है तो क्या उसको incorporate करके sheet sharing पहला और दूसरा इस level पर की narrative है ये, आप चुनिए किसे चुनना है, लेकिन अभी तक का narrative ये है, कि मोदी हटाओ देश बचाओ, मतलब बीजेपी की government सत्ता से अटेगी तो ये विरोजगारी और जो महंगाई है, ये सारी चीज़े खतम हो जाएंगे ये बताने की कोशिश साफ तोर से हरमन से होती रही है और इसे बहुत सारे चुनाओ में खारिज भी किया है जनता ने, अभी तक हम देख रहे हैं, ये तो एक common theme है कि मोदी हटाओ देश बचाओ, ये तो आप अपने विरोधी के लिए बोलते ही हो, ये कोई ऐसी चीज नही है कि मोदी रहेंगे ये मोदी हटेंगे, और देश की जनता किन चीजों पर तै करेंगे, आपके वो आपके साथ वो trust factor है कि नहीं, आपका जनता के साथ alliance है कि नहीं, आप न्याय की बात करना चाहते हैं, तो वो न्याय जनता आप से उमीद करती है अगर मोदी ने उसके team नहीं बन पा रहा है इस देश में, तो उसको आपको center में लाकर बताना पड़ेगा कि ये हमारा मुद्दा है, हमने ये करके दिखाया है, हम आगी करके दिखाएंगे, हमने state level पर करके दिखाया है, तो इसको लेकर आपको सामने जाना पड़ेगा, जनता को तै करना है कि व दोनों पर काम शुरू हो गया, इसलिए यह नहीं कह सकते हैं कि जो एक common narrative बनाने की कोशिश होती है, कि कुछ हो इनी रहा, ऐसा नहीं है कि कुछ नहीं हो रहा, आप हर दिन अगर चाहेंगे कि आज यूपी डन, ये, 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 दिनों में ये पता लग जाएगा कि वो कितना आगे बढ़े हैं फिर जाकर ये लडाई contest वाली दिख सकती है थोड़ा इंदार करना पड़ेगा तीस तारीक का जो कि इसमें चीज़े फूल एंड फाइनल हो पाती है या नहीं हो पाती है हमारे दर्शक क्या सोचते हैं इस बारे में हमें कमेंट करके बता सकते हैं बहुत बहुत शुक्री नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और जरूर करें और हाँ हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए यूस 24